नमस्ते, ये वीडियो है जॉली फोनिक्स के ग्रुप टू की वर्कशीट्स पे। ग्रुप टू में छः साउंड्स होते हैं, क, ए, ह, र, म, ड। मैंने ग्रुप वन की वर्कशीट्स पे भी वीडियो बनाया है। साथ में ही मैं ये बता दूं कि जॉली फोनिक्स के पूरा डिटेल्ड लेसन प्लान के हिसाब से videos बनाए हैं। मतलब आपको पहले दिन से दूसरे दिन, तीसरे दिन, ऐसे हर डे वाइज आपको अपने बच्चे को क्या पढ़ाना है, साउंड इंट्रोड्यूस कैसे करना है, उसको लिखना कैसे सिखाना है, एक्टिविटीज़ क्या करानी है, blending कैसे सिखानी है, वो पूरा डिटेल्ड कॉम्प्रिहेंसिव videos बनाए हैं। videos देखने के लिए आप इस आई बटन पे क्लिक करिएगा, वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उस प्लेलिस्ट में सारे videos सीक्वेंस वाइज दिए गए हैं। जॉली फोनिक्स में इनफैक्ट इंग्लिश में ही सी और के का सेम साउंड होता है, क क, और जॉली फोनिक्स में इसीलिए हम इन दोनों को साथ में पढ़ाते हैं। तो क कर्ड ये मैच होगा, क किंगफिशर ये भी मैच होगा, this is a square set ये मैच नहीं होगा, क की ये मैच होगा, क क्लिप्स ये मैच होगा, एंड दिस इज क्रेन, क क्रेन ये भी मैच होगा। ये second worksheet, match the pictures beginning with A sound. तो ई ये बीच में दिया, अच्छा बीच में इतना बड़ा पेंसिल से इसलिए दिया है, बच्चा इसमें कलरिंग कर सकता है या फिर कोलाज बना सकता है, पेपर चिट्स पेस्ट कर सकता है, स्टिकर्स लगा सकता है, कुछ भी, या फिर ऐसे स्टैम्पिंग कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। और साथ में जो पिक्चर्स ए साउंड से शुरू हो रही हैं वो मैच करना है। तो ए एल्बो, ए एग, पिरामिड, इसमें ए साउंड नहीं है, ये मैच नहीं होगा। ए एलिफेंट, बी, इसमें E alphabet sorry E letter तो है बट साउंड नहीं है, तो ये भी मैच नहीं होगा। नेक्स्ट इज साउंड, तो हैमर, हेलीकॉप्टर, हैट, पोमीग्रेनेट, तो ये मैच नहीं होगा। Hands and this is kingfisher, तो ये भी मैच नहीं होगा। दिस इज र साउंड, तो जो पिक्चर्स र से शुरू हो रही हैं, स्टार्ट हो रही हैं, वो इससे मैच होंगी, बाकी नहीं होंगी। रास्पबेरी मैच होगा, रोप मैच होगा, refrigerator, rocket and this is a beetle, ये मैच नहीं होगा। फिर match the pictures beginning with sound, again इसमें आप कलर करा सकते हैं या स्टिकर्स लगवा सकते हैं, डॉट्स बनवा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मनी मैच होगा, मार्बल मैच होगा, मॉथ मैच होगा, शुगर केन ये नहीं मैच होगा, मून मैच होगा। ड साउंड, ड डक मैच होगा, दिस इज अ वॉस्प, ये मैच नहीं होगा। डोर, डॉग, डॉल। और जैसे आप देख सकते हैं, या तो आप हाथ से ड्रॉ कर सकते हैं, आपके पास इतना टाइम नहीं है तो चार्ट्स ले सकते हैं जो आते हैं मार्केट में, तो उसमें से पिक्चर्स लगा के निकाल के लगा सकते हैं। जैसे ये चार्ट से लिया है मैंने, ये मैंने पुरानी एक बुक से लिया है, ये मैंने एक मैगजीन से लिया है। Next is match capital letters to the small letters and to the pictures Given with the beginning sound. ये स्मॉल है, यहाँ कैपिटल है और यहाँ पे पिक्चर्स हैं। बच्चे को स्मॉल लेटर को कैपिटल लेटर से मैच करना है और उसके बाद उस पिक्चर से मैच करना है जो कि बिगनिंग साउंड होगी। जैसे स्मॉल सी और के और यहाँ पे कैपिटल सी एंड के, तो ये क क मैच होगा। एंड केक, ई ई तो ए ए एलिफेंट, हेन, र र rose, M M mango and D D dog. Circle the correct letter sound. यहाँ पे मैंने बर्ड्स, इंसेक्ट, एनिमल ही यूज़ किए हैं, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो पिक्चर है उसका बिगनिंग जो साउंड है वो यहाँ पे सर्कल करना है इन चार साउंड्स में से। तो क कॉक ये सर्कल होगा, मॉस्किटो ये सर्कल होगा, ड डॉल्फिन ये, ए एमू ये सर्कल होगा, rabbit this one and horse this one. Next is, is the sound there? On each line cross the picture without that sound. अब यहाँ पे सिर्फ बिगनिंग साउंड की बात नहीं हो रही है, बच्चे को ये पिक्चर देखनी है, ये साउंड देखनी, ये साउंड कहीं भी हो, अगर बिगनिंग में, मिडिल में या एंड में कहीं भी हो तो ठीक है, अदरवाइज पिक्चर को क्रॉस आउट करना है। तो क कैंडी, फिश, कप, तो fish cross out, umbrella, heart, grapes, तो ये दोनों cross out. Mittens, box, net, तो ये क्रॉस आउट, सॉरी ये दोनों cross out. A mop, tree, fork, तो ये ए साउंड इन तीनों में से किसी में नहीं आ रही है, तो ये तीनों cross out. ड डक, डाइस, मैंगो, ये क्रॉस आउट। र रेनबो, स्ट्रॉ, स्टार। अब ये देखिए तीनों में र साउंड आ रहा है, रेनबो और रेनबो में बिगनिंग में आ रहा है, स्ट्रॉ में बीच में आ रहा है, स्टार में एंड में आ रहा है, तो आ तीनों में रहा है, तो इनमें से कोई क्रॉस आउट नहीं होगा। अब ये है राइटिंग वर्ड, इसमें बच्चे को ट्रेस करना है, फिर ब्लेंड करना है, रीड करना है। और ब्लेंड करना कैसे सिखाना है उसके लिए जो मैंने आपको बताया है वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैंने day to day lesson plan दिया है। और ये इतने सारे वर्ड्स हैं, तो और ये जो सारे वर्ड्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे उसी वीडियो के। उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिएगा, सारा जो वर्ड बैंक है यानी कि जितने वर्ड्स हैं जो इस ग्रुप से रिलेटेड हैं तो वो सब आपको उसमें मिल जाएंगे। तो ऐसे क्लाउड बना दिया है और डॉट्स बना दिए हैं, बच्चे को ट्रेस करना है, साउंड बताना है, उनको ब्लेंड करके रीड करना है। तो क इ ट किट, प ए ट पेट, ऐसे ये तीन शीट्स इस पर हैं। Next, listen carefully for the sound at the end. अब एंड साउंड जो भी है वो बच्चे को यहाँ पे लिखनी है। गोट, ट, किंगफिशर, डक, सी के दोनों आएगा साउंड क्योंकि एक ही है। सी और के दो अलग अलग लेटर्स हैं, जब लेकिन दोनों साथ में होते हैं तो साउंड सिर्फ एक ही बार निकलती है क, तो डक। पेंगुइन, न, हेन, न, शार्क, क, स्पाइडर, कैसा लगा आपको वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर हेल्पफुल रहे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। एंड एंड में मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि आई बटन में जाके इसके बाकी के दो वीडियोस भी ज़रूर देखिएगा, जहाँ पे मैंने day to day lesson plan दिया है और जहाँ पे अपनी बेटी को भी मैंने ये सारी वर्कशीट्स और एक्टिविटीज़ कराते हुए दिखाया है। इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, अच्छा आइडिया लग जाएगा कि phonics आखिर पढ़ाना कैसे है। देखते रहिए MummyTuber इंडिया। नमस्ते।